हेलो एवरीवन, आज है 24 मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vodafone Idea के बारे में। देखिए, Vodafone Idea का अगर हम शेयर देखें तो छः रुपये के आसपास अटका हुआ है। तेज़ी नहीं है, लेकिन हर रोज़ थोड़ा थोड़ा करके ये गिरता ज़रूर जा रहा है। वीडियो में बातचीत करेंगे कि आखिर चल क्या रहा है कंपनी में और लंबे समय से चर्चा चल रही है कि क्या यहाँ पर फंड फंड रेजिंग हो भी सकती है कि नहीं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vodafone Idea छः रुपये पैंतीस पैसे के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। आज हल्की सी गिरावट है और एक महीने में अगर आप देखो तो छः परसेंट तक गिरा है, लेकिन काफ़ी बड़ी लेवल से ये गिरकर नीचे भी आया है आप परसेंटेज वाइज, वरना देखा जाए तो ये छः रुपये पचानवे पैसे से ही गिरकर नीचे आया है, छः रुपये तीस पैसे तक गया, थोड़ी सी तेज़ी दिखाई, वापस अभी ये गिर रहा है। एक साल की बात करो तब गिरावट ज़्यादा है छत्तीस परसेंट की, लेकिन अगर आप ग्राफ देखो ना तो लगातार एक डिक्लाइन मोड है इनका। बीच बीच में अगर तेज़ी भी आती है तो एक टेम्पररी तेज़ी होती है। बीच में खबर आई कि सरकार ने का जो ड्यूज था वो इन्होंने इक्विटी में कन्वर्ट कर लिया, तो एकदम से शेयर भाग गया, झटका दिखा दिया, लोगों को लगा यार चलो गेम चेंज हो गया। लेकिन तब मैं तब भी मैंने कहा था कि कर्जा इतना ज़्यादा है कि इतने से कुछ नहीं होने वाला। और उसके बाद भी अगर आप देख रहे हो कि शेयर लगातार गिरता ही जा रहा है, तो दिक्कत है Vodafone Idea में और दिक्कत है डेट, कर्जा बहुत बड़ी दिक्कत है यहाँ पर, और उसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर एक चीज़ है कि कंपनी कोशिश कर रही है फंड रेज करने को लेकर, कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी कोई बड़ा इन्वेस्टर्स अभी भी आकर पैसा लगाने को तैयार होता नजर नहीं आया है। अब वोडाफोन अब Vodafone Idea के जो प्रमोटर है वो ही इन्फ्यूज़ कर सकते हैं 2000 करोड़ रुपए कंपनी में। लेकिन देखो ये छोटी मोटी जो खबरें हैं ना वो कहीं ना कहीं उतना बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर पाएगी, क्योंकि Vodafone Idea की अगर हम फाइनेंशियल शीट देखें, बैलेंस शीट देखें, तो ये वो कंपनी है जो मतलब क्वार्टरली अगर आप देखोगे तो कंपनी 7000 करोड़ से भी ज़्यादा का तो लॉस कर रही है। तो अगर 2000 करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ भी करते हैं तो कोई उतना बड़ा वर्किंग कैपिटल नहीं बन जाएगा इनका। कोई बड़ा प्लेयर आना ज़रूरी है, एकदम से सिचुएशन टर्न अराउंड होनी यहाँ पर ज़रूरी है, कोई नॉन प्लेयर का आना ज़रूरी है यहाँ पर जिस पे लोग भरोसा कर पाए, और अभी वो यहाँ पर नहीं है। अब Vodafone Idea का अगर आप प्रॉफिट देखोगे तो हालांकि प्रॉफिट नहीं है लेकिन लॉस ज़्यादा है और हर बार ये लॉस बढ़ रहा है। आप देखो 6500 से 7300, फिर 7600, फिर 8000 करोड़, तो लॉसेस बढ़ रहे हैं। और रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो वो ऑलमोस्ट स्टेटिक है, उतने ही है, कोई उतने बड़े पैमाने पर नहीं बढ़ रहे हैं। भले ही इन्होंने अपने प्लान्स बढ़ाए हो, मतलब कि कीमतें बढ़ाई हो यहाँ पर, ठीक है, टैरिफ बढ़ाए हो के कह लो आप यहाँ पर, लेकिन फिर भी इनके रेवेन्यू में वो तेज़ी नहीं देखने को मिली, क्योंकि यूज़र्स इनका प्लेटफॉर्म छोड़कर जा रहे हैं।
यही है दिक्कत कि भैया भले ही इन्होंने टैरिफ बढ़ा दिया, जिसका फ़ायदा एक्चुअली एयरटेल और जियो को हुआ टैरिफ बढ़ने का, क्योंकि उनके रेवेन्यू बढ़ गए, लेकिन Vodafone Idea के उतने बड़े पैमाने पर नहीं बढ़ पाए, क्योंकि टैरिफ तो बढ़ा दिया लेकिन यूज़र छोड़ के जा रहे हैं इन्हें। और दूसरी बड़ी बात 5G को लेकर है, जो कंपनी के ऊपर कर्जा है, कई बड़ा कर्जा है, और ऐसे में कंपनी कर्जे चुकाने से ही बाहर नहीं निकल पा रही, तो 5G roll out को लेकर थोड़ी सी पिछड़ी हुई है अपने कंपटीटर जो है जियो और एयरटेल के मुकाबले। तो ये एक प्रॉब्लम ज़रूर हो रही है Vodafone Idea के सामने। वॉल्यूम्स काफ़ी हाई है यहाँ पर, काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं यहाँ पर, 6 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर ऑलरेडी ट्रेड हो चुके हैं आज के दिन में। अभी, अभी तो बाजार चला ही रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Vodafone Idea में according to money control user 20% लोग कह रहे हैं कि बेच दो, 80% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी में अगर आप देखोगे तो कोई खास अच्छी कमेंट्री देखने को नहीं मिली है लंबे समय से लोगों की, मतलब बड़े बड़े ब्रोकरेज हाउसेस की। डिविडेंड तो हालांकि पे करेगा नहीं, क्योंकि जाहिर सी बात है इतने बड़े लॉसेस में कंपनी अगर डिविडेंड पे करती है तो कोई सही चीज़ नहीं होती है। और रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो पहले बढ़ रहा था, बाद में घटना शुरू हो गया अभी, और अभी के वक्त में कोई उतनी बड़ी तेज़ी रेवेन्यू में देखने को नहीं मिल रही है। प्रॉफिट नहीं है, लॉस है, वो भी बड़ा वाला लॉस है। Vodafone Idea अगर हम देखें तो कोई भी एनालिस्ट हालांकि खरीदारी करने की बात यहाँ पर नहीं कर रहा है। होल्डिंग को लेकर अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग में, तो प्रमोटर के पास 49.92% की होल्डिंग है। प्रमोटर के तौर पर यहाँ पर दो है, वोडाफोन ग्रुप है और, और आदित्य बिरला ग्रुप है। यहाँ पर 0.51% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 0.17% की होल्डिंग डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 2.42% की होल्डिंग एफआईएस के पास है। रिटेल और अदर की मिलाकर होल्डिंग बनती है 46.98%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 4.66% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं और अदर पार्टीज 42.32% की होल्डिंग है। और यहाँ पर आप एक चीज़ देखिए कि अदर पार्टीज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर गवर्नमेंट भी अब आ चुकी है, ठीक है, क्योंकि ये लेटेस्ट डेटा है, तो गवर्नमेंट भी अब यहाँ पर आ चुकी है। और देखो गवर्नमेंट का ही बहुत सारा कर्जा है ए जी आर ड्यूज़ का, ठीक है, हर साल चुकाना है 5,000 करोड़ रुपए इन्हें, और अगर नहीं चुका पाते हैं अगले साल तो क्या होगा, दोबारा इक्विटी कन्वर्ट करेंगे, क्या होगा कहना मुश्किल है। और इतना ही नहीं, कई सारी बैंक्स को पैसा चुकाना है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को पैसा चुकाना है, जो टावर सर्विसेज प्रोवाइडर है इनके इंडस टावर, उनको पैसा चुकाना है, नोकिया को पैसा चुकाना है। तो ये बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। यहाँ पर कंपनी डेट में फंसी हुई है और वहाँ से अभी तक उनका निकलना मुश्किल है। और निकलने के लिए सबसे पहली बात है कि कंपनी का प्रॉफिट में आना ज़रूरी है, और प्रॉफिट में कंपनी इसलिए नहीं आ रही है, कर्जा इतना ज़्यादा कि अगर 10 रुपये कमाते भी है तो 15 रुपये उनका चला जाता है वहाँ पर सामने, और यूज़र्स इनका नेटवर्क छोड़कर जा रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि पॉजिटिव साइन यहाँ पर तब दिखना शुरू होगा जब कोई बड़ा इन्वेस्टर्स यहाँ पर आकर पैसा लगाएगा।
पहली चीज़, क्योंकि देखो ये प्रमोटर का 2000-3000 करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ करना या फिर बैंक से क्रेडिट ले लेना 3-4 हज़ार करोड़ रुपए, उससे मुझे लगता है कि एक टेम्पररी बैंडेड वाला काम होगा, ठीक है, उससे वही होगा। देखो तो शॉर्ट टर्म के लिए इस तरीके के फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर, लेकिन उसके बाद वही होगा जो हर बार देखने को मिला है। और ग्राफ अगर आप देखोगे तो उतना पॉजिटिव अभी के वक्त में नज़र नहीं आ रहा है। देखो न्यूज़ का बाजार गर्म रहेगा और न्यूज़ के बाजार के ऊपर यहाँ पर चीज़ें होती नजर आएगी। कोई पॉजिटिव खबर आ गई ये भाग जाएगा, नहीं आई तो धीरे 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 करके नीचे की तरफ जाता हुआ भी नजर आ सकता है ये शेयर। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो अभी के लिए उतने बड़े मौके मुझे अभी यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे हैं। दिक्कत में है ये बैंक। और देखो मैं ये नहीं कहूँगा कि दमदार बैंक है, मतलब दमदार कंपनी है, लेकिन एक चीज़ तो ज़रूर है कि Vodafone Idea सर्विसेज अच्छी देता है, ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम वही है कि वो बिजनेस में कन्वर्ट नहीं कर पाए इस चीज़ को, और यही वजह है कि लगातार यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल रही है। कर्जा बहुत ज़्यादा है, चुकाना मुश्किल हो रहा है, और कब बाहर निकलेंगे, कैसे निकलेंगे, ये कहना मुश्किल है यहाँ पर, ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा। तो अभी के लिए Vodafone Idea उतना ज़्यादा स्ट्रांग होल्ड करता नज़र नहीं आ रहा है, और यही वजह है कि उतनी बड़े पैमाने पर Vodafone Idea में आपको एक डिसाइसिव ब्रेकआउट देखने को नहीं मिल रहा है, ना ही कहीं पर एक सपोर्ट नज़र आ रहा है हाल फिलहाल में। अगर आप देखोगे एक साल में तो एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी है, कहीं एक सपोर्ट नहीं बना है। तो यही कहूँगा मैं आपसे कि अभी उतने अच्छे मौके लग नहीं रहे हैं, लेकिन खबरों का बाजार गर्म रहेगा, अच्छी खबर आएगी दौड़ जाएगा, नहीं आएगी धीरे धीरे की तरफ नीचे भी आपको नज़र आ सकता है ये। तो Vodafone Idea रिस्की है, बहुत रिस्की है, तो मैं यही कहूँगा कि अवॉइड कर सकते हैं अभी के लिए। और अगर आपको निवेश करना है तो भाई आपकी मर्जी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vodafone Idea के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। Thank you.